सलाम दोस्तों आप लोग का स्वागत है फिर हमारे एक नए व्लोग में जैसा कि आप लोग ने देगा है चैनल पे कि हम हैदराबाद गए थे और हैदराबाद से हमने बहुत सारी शॉपिंग की जादा नहीं की तोड़ी की क्योंकि हम सिर्फ दो या तीन दिन के लिए वहां मुंबई में नासिक में नहीं मिलती वो चीज हमने लेकिया है तो एक एक करके शुरुवात करते हैं बने रही है आप वीडियो में और हाँ अगर आप नए हो चैनल पे तो प्लीज रिक्वेस्ट आप सब्सक्राइब करें लाइक करें शेर करें हम इसी तरह से नए नए हमारे आप देखिए हमने अभी रिसेंटली एक शॉर्ट अपलोड किया है लाडबाजार का चार मिनर के सामने जो मार्केट है आप देखिए 99 से चीजे स्चार्ट होती है 190 तक आपको प्राइज में मिल जाएगी और बहुत अच्छी चीज है आप वो भी विजिट किजिए चलो बिना टाइम वेस्ट करें स्चार्ट करते हैं तो पहला प्रोड़क्ट है यह डोर मैट आप देख सकते हो यह जूट का है और अच्छे एक डिजाइन में है और इसकी कलर्स भी अच्छे है रेड वाइड और ब्लाक के साथ बैगराउंड में टोन दिया हुआ है यह द आप देख सकते हो इसकी लेंद कितना बड़ा है यह यह यहां से स्चार्ट हो रहा है और नीचे तक आपको मैं बता देता हूँ तो इसका जो प्राइज है वो 120 रूपीज है मिन्स एक 60 रूपीज का है नेक्स चलते हैं दूसरे प्रोड़क्ट तो आप देख सकते हो इस त 20 रूपीज के हैं यह हमने जो भी परचेस किया है यह चार मिना लाड़ बजार के पास से परचेस किया है तो चलते हैं नेक्स प्रोड़क्ट की तरफ तो यह नेक्स प्रोड़क्ट है बहुत अच्छा डिस्पले है मिरर वक के साथ आप इसका यूज अपने लिविंग से आप देख सकते हो कितना ब्यूटीफूल है यह दो हमने परचेस किया है दो खरीदा है और एक का जो प्राइज है वो 100 रूपीज है वैसा तो उन्होंने 550 बोला था बारगेनिंग स्किल्स अगर आपकी अच्छी है तो आप स्ट्रीट शॉपिंग कर सकते हो तो यह रहा एक पूरा कंप्लीट सेट और यह हम जब यहां पर लगा देंगे अपने लिविंग रूम में तो उसका भी शूट करके हम वीडियो यूटूब पर देंगे कि आपको देख सके आपके किस तरह से किस तरह लगता है यह वाल पर यह ग्लीम्स हम दे रहे है आपको जो घर में हमने डेकोरेट किया है तो आप देख सकते हो यह प्लेस्मेंट किया है इस तरह से हमने सजावट किया है आप भी इस तरह कर सकते हो बहुत ब्यूटिफूल लगता है बहुत अच्छा लगता है तो यह एक कॉर्णर है और यह र हैं जो बहुत पुराना है मेरे ग्रैंड फादर के जो डाइड है वो यूस करते थे यह तो बहुत पुराना है अगर आप देखोगे तो यह 30-40 येर्स पुराना पांदान है जैसा कि आप लोगों को पता हैं कि हैधराबाद के जो लोग होते है वो पान गाने के बहुत शौकीन होते हैं तो चलो लेट्स कंटीनियो थर्ड प्रोडक्ट की तरफ चलते हैं तो दोस्तों ये रहा हमारा फॉर्थ प्रोडक्ट जो हमने पर्चेस किया है और मैं आपको बता दू कि ये चार मिनार से नहीं हमने करीदा है ये हमने करीदा है है हैधराबाद की होलसेल मार्केट से जिसका नाम है रूप बजार जो एबिट्स पे है वहाँ से हमने ये लिया है ब्यूटिफुल साइक पीस ये हैंगिंग है और इसमें बल्ब्स है जो ओन होते हैं बल्ब्स इसमें लगे हुए तो ये भी हम जब लगाएंगे तो उसका भी हम शॉट शूट करके अपने चैनल पे आपको बताएंगे कि किस तरह से ये लगता है तो इसका जो प्राइज है वो 350 रुपीज है होलसेल में क्यूंकि हमने रिक्वेस्ट किया था कि हम एक चैनल चलाते हैं और हमारे चैनल पे आपका जो प्रोड़क्ट है वो दिखेगा तो उन्होंने एक पीस दे दिया वैसा नहीं देते हैं वो क्यूंकि हो होलसेल तो यह हमारा फूर्थ प्रोड़क्ट है चूंकि बहुत ब्यूटिफुल है आपको क्लोज अफ से बता देता हूं इसमें लीव्ज भी है और पूरा मैटल का है तो यह हमारा फूर्थ प्रोड़क्ट है LED लाइट आप देख सकते हो इसको कौन करके बताना जादा बहतर था क्योंकि आपको समझ में नहीं आता और यह हमको मिलाए कितने में मिलाए यह हमको यह हमको मिलाए 50 रुपीज पर मीटर चुके इसकी कॉलिटी बहुत अच्छी है वहीं से लिया हमने होलसेल मार्केट से और यह होलसेल में ही हमको मिलाए तो आप देख सकते हो हमने कुछ 5 मीटर खरीदा है और यह भी हम लगाएंगे जब एक शॉट आपको दिखाएंगे क किस तरह से इसका वाल पे या कबोड पे लगा सकते हो एक डिफरेंट इफेक्ट के लिए तो यह हमारा फिफ्थ प्रोडक्ट है तो यह रहा हमारा सिख्थ प्रोडक्ट एक डस्चर जिससे आप अपने घर के कारपेट्स और सोफा स्क्लीन कर सकते हो एसली और जो सीलिंग पर चेश किया है चार मिनार से और इसका जो प्राइज है यह हमने परचेश किया है वन तर्टी रुपीस का जो के बहुत चीप लगा हम लोग को और इसकी जो साइज है वो पाट जो पाट